दोस्तों, यूं तो कहने के लिए bhimarmychief सह आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद नगीना लोकसभा सीट से चुनाव जीते हैं, लेकिन आपको बता दूं कि नगीना लोकसभा सीट से चुनाव जीतने के बाद भी चंद्रशेखर आज़ाद पूरे देश भर में इस तरीके से एक्टिव हैं, इस तरीके से एनर्जी और जज्बे जुनून के साथ, जोश खरोशों के साथ काम कर रहे हैं, जैसे मानो पूरे देश में चंद्रशेखर आज़ाद जी हर एक लोकसभा सीटों पर चुनाव जीते हैं। आपको बता दूं दोस्तों कि नगीना में चंद्रशेखर आज़ाद तो घूम ही रहे हैं और जो ज्वलंत समस्या है उस पर तो काम भी चंद्रशेखर आज़ाद कर रहे हैं, लेकिन पूरे देश में S C, S T, O B C, बुजुर्ग, युवा, किसान, मजदूर, महिलाओं को लेकर जहां कहीं भी जुल्म जाति हो रही है उसको लेकर चंद्रशेखर आज़ाद हर जगह जो है पहुंचने का काम कर रहे हैं। और आपको बता दूं कि देखिए, चुनाव से पहले चंद्रशेखर आज़ाद ने एक बड़ा जो है प्लान बनाया है, जिस प्लान को दोस्तों आपको सुनाऊंगा और चंद्रशेखर आज़ाद की इस रोड मैप को आपको बताऊंगा दोस्तों, तो आप भी चौंक जाइएगा और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाइएगा कि चंद्रशेखर आज़ाद का जो ये प्लान है, आने वाले समय में चंद्रशेखर आज़ाद को मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री तक का जो है सफ़र करा सकता है। लेकिन ऐसा क्या कुछ चंद्रशेखर आज़ाद दोस्तों जो है बोला है उसको आपको बताऊं, उससे पहले नए दर्शकों को अपना परिचय दे देता हूं। नमस्कार, मैं नरेंद्र बसंत हूं और आप Jantantra Khabar देख रहे हैं। देखिए, हाल ही में चंद्रशेखर आज़ाद ने अपने ट्विटर हैंडल एक्स पर जो है बड़ी बात लिखा है और आपको बता दूं कि बड़ा बात में चंद्रशेखर आज़ाद ने जिस तरीके से S C, S T, O B C, अल्पसंख्यक और महिलाओं और युवाओं के लिए जिस तरीके से आवाज़ उठाया दोस्तों, आप भी चौंक जाइएगा। देखिए, चंद्रशेखर आज़ाद क्या लिखते हैं। चंद्रशेखर जी लिखते हैं कि देश भर में S C, S T, O B C धार्मिक अल्पसंख्यकों, महिलाओं, युवाओं, मजदूरों, किसानों पर जिस तरह से अत्याचार बढ़ रहे हैं और इनके अधिकारों का हनन हो रहा है, आज़ादी के 75 साल बाद भी सामाजिक व आर्थिक असमानता जिस तरह से बढ़ रही है, साथ ही जिस तरह से संवैधानिक मूल्यों का हनन हो रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अब जो है पूरे देश में जन जागरण द्वारा बहुजन समाज में भाईचारा मजबूत कर शासन सत्ता अपने हाथ में लेने का समय आ गया है। इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश व हरियाणा से की जाएगी। बहुत जल्द दोनों प्रदेशों में बिखरे हुए बहुजन समाज में भाईचारा तैयार करने के लिए हम बहुजन समाज बनाओ भाईचारा यात्रा शुरू करेंगे। हैशटैग बहुजन समाज भाईचारा बनाओ यात्रा। तो देखिए, चंद्रशेखर आज़ाद दोस्तों उत्तर प्रदेश और जो हरियाणा में विधानसभा का चुनाव होने वाला है, उससे पहले आपको बता दूं कि देखिए चंद्रशेखर आज़ाद सांसद बनने के बाद ये अब तक का सबसे बड़ा जो है प्लान बनाए हैं और ये प्लान दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद के एक एक कार्यकर्ता को सदन में, संसद में जो है भेजने का काम करेगा। और आपने देखा कि चंद्रशेखर आज़ाद ने अपने ऑफिशियल जो है ट्विटर अकाउंट पर स्पष्ट कर दिया है कि जिस तरीके से बहुजन भाईचारा में जो है आपसी जो मतभेद है, जो बहुजन समाज बिखरा हुआ है, उसमें चेतना जागृति करनी है और चेतना जगा कर जो है पूरे बहुजन समाज को एक करके जो है अब समय आ गया है कि ये सत्ता अपने हाथ में लिया जाए। और इसके लिए चंद्रशेखर आज़ाद दोस्तों बड़ा जो है प्लान बनाया है। और चंद्रशेखर आज़ाद जो है आपको बता दूं कि बहुजन समाज बनाओ भाईचारा यात्रा ये जो है शुरू करने वाले हैं। और ये शुरू दोस्तों आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश और हरियाणा से इसकी शुरुआत होने वाली है। आपको बता दूं दोस्तों कि देखिए उत्तर प्रदेश की अभी हाल ही जनसंख्या जो है उन्नीस करोड़ है और जो हरियाणा है लगभग साढ़े तीन करोड़ के जो है लगभग संख्या में जो है उसकी संख्या है, जनसंख्या है। तो आप मान कर चलिए उन्नीस करोड़ उत्तर प्रदेश और साढ़े तीन करोड़ जो है हरियाणा के जनसंख्या के बीच में जो है चंद्रशेखर आज़ाद जो है बड़ा ऐलान जो है कर दिए हैं। और चंद्रशेखर आज़ाद के दोस्तों इस प्लान से तमाम जो बीजेपी, जो आरएसएस, जो कांग्रेस, तमाम जो आज़ाद समाज पार्टी और चंद्रशेखर आज़ाद के जो विरोधी दल है, इसको लेकर आपको बता दूं कि चंद्रशेखर आज़ाद के इस प्लान से खलबली जो है मची हुई है। दोस्तों आपको पता होगा कि हरियाणा और झारखंड में इसी 2024 में नवंबर में जो है विधानसभा का चुनाव होने वाला है, 25 में बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और 27 में उत्तर प्रदेश में जो है बिहार उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। और चुनाव होने से ठीक पहले चंद्रशेखर आज़ाद ने जिस तरीके से बड़ा बयान दिया और बड़ा बयान देते हुए चंद्रशेखर आज़ाद ने स्पष्ट कर दिया है कि देखिए पूरे देश भर के जो एससी, एसटी, ओबीसी और धार्मिक जो अल्पसंख्यक हैं, जो किसान, मजदूर और जो युवा वर्ग है, इस पर जिस तरीके से अत्याचार ढाए जा रहे हैं, जिस तरीके से तमाम लोगों को जो है जाति के नाम पर दलितों का जो है हनन हो रहा है, जाति के नाम पर दलितों को जो है कभी दोस्तों आपको बता दूं कि चाउमीन खाने पर मार दिया जा रहा है, कभी नए कपड़े पहनने पर मार दिया जा रहा है, कभी जो है दोस्तों जो है अच्छा जो है भोजन करने पर दलितों को मार दिया जाता है, तो कभी चप्पल पहनने पर मार दिया जाता है, कभी दलितों को जो है मटका छूने पर जो है मार दिया जाता है। और दोस्तों पूरे देश भर की हम बात कर रहे हैं, क्या बिहार, क्या उत्तर प्रदेश, क्या राजस्थान, क्या झारखंड, क्या असम, क्या छत्तीसगढ़, हर जगह चंद्रशेखर आज़ाद जो है जा रहे हैं और जो है न्याय दिलाने का काम चंद्रशेखर आज़ाद कर रहे हैं। आपको बता दूं कि देखिए अभी हाल ही में चंद्रशेखर आज़ाद जो है आपने देखा होगा कि उत्तराखंड में जो है पहुंचने का काम किया है। इसके अलावा आज जब दोस्तों ये वीडियो बना रहा हूं तो आज चंद्रशेखर आज़ाद उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से जो गरीब गुरबा और किसान मजदूरों को जो है घरों को तोड़ने का काम किया जा रहा है, उसको लेकर चंद्रशेखर आज़ाद जो है बड़ा एक्शन लिए हैं। और चंद्रशेखर आज़ाद खुद उस घटना स्थल पर जाएंगे आज, जहां पर जो दलित परिवारों का घर है उसको ढाया जा रहा है। खुद चंद्रशेखर आज़ाद उस पर एक्शन लेने जा रहा है। और चंद्रशेखर आज़ाद में दोस्तों यही खासियत है कि देखिए पूरे देश भर के जो लोकसभा के अलग अलग लोकसभा सीटों से जो सांसद चुन कर आए हैं, वो चुनाव जीत कर अपने पार्टी के गति देने में जो है लगे हुए हैं। उनकी पार्टी किस तरीके से तरक्की करे इस पर वो काम कर रहे हैं। लेकिन इकलौता चंद्रशेखर आज़ाद ऐसे सांसद हैं जो चुनाव जीतने के बाद भी और चुनाव जीतने से पहले जिस एक्टिविटी के साथ, जिस क्रिएटिविटी के साथ लोगों के बीच में रहते थे और आवाज़ बनने का काम करते थे, बिल्कुल उसी तर्ज पर चंद्रशेखर आज़ाद एक बार फिर से जो है आपको बता दूं दोस्तों कि आवाज़ बनने का जो है काम कर रहे हैं। और ये सादगी और ये काम करने का तरीका पूरे देश भर के लोगों को दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद का ये तरीका पसंद आ रहा है। फिलहाल जिस तरीके से चंद्रशेखर आज़ाद चुनाव से ठीक पहले आपको बता दूं कि बहुजन जो है भाईचारा यात्रा जो है शुरू करने वाले हैं, जिसमें आपको बता दूं कि पूरे बहुजन समाज में यानी जो S C, S T, O B C और जो धार्मिक अल्पसंख्यक हैं, चाहे किसान हो, मजदूर हो, युवा वर्ग हो, महिला हो, इन तमाम लोगों को जो है कनेक्ट करने का काम, जोड़ने का काम जो है बहुजन भाईचारा जोड़ो यात्रा के तहत चंद्रशेखर आज़ाद करने वाले हैं दोस्तों। और इसको लेकर आपको बता दूं कि देखिए बहुजन समाज पार्टी जो उसके अलावा जो समाजवादी पार्टी है, उसके अलावा बीजेपी है, बीजेपी यानी भारतीय जो जनता पार्टी है, चंद्रशेखर आज़ाद की इस प्लान से जो है खलबली मची हुई है। और देखिए चंद्रशेखर आज़ाद दोस्तों अपने काम से हर लोगों को जो है जवाब देने का काम कर रहे हैं। और दोस्तों काम करने की वजह से चंद्रशेखर आज़ाद का जलवा जो है दोस्तों आपको बता दूं कि देश ही नहीं पूरे विदेशों में भी चंद्रशेखर आज़ाद का जलवा है। और इसका सिर्फ और सिर्फ रीज़न एक है कि चंद्रशेखर आज़ाद इकलौता ऐसे सांसद और इकलौता ऐसा नेता है जो चुनाव जीतने के बाद भी जो है उसी तरीके से, उसी एनर्जी के साथ, उसी एक्टिविटी के साथ काम करने का काम जो है कर रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से उत्तर प्रदेश और हरियाणा में चुनाव होने से ठीक पहले चंद्रशेखर आज़ाद का बड़ा ऐलान हुआ है और चंद्रशेखर आज़ाद ने स्पष्ट कर दिया है कि जो बहुजन समाज बिखरा है उन बहुजन समाज को जो है एकजुट करने के लिए, एक मंच पर लाने के लिए और अपनी उपस्थिति सदन में जो है पहुंचाने के लिए वो पूरे देश भर में, खासकर आपको बता दूं कि शुरुआत जो है हरियाणा और उत्तर प्रदेश से होगी, जो कि पूरे देश भर में होगी। और ये जो बहुजन भाईचारा बनाओ जोड़ो यात्रा जो होने वाली है दोस्तों, इसे पूरे देश भर में अच्छा मैसेज आएगा और इसको लेकर तमाम जो चंद्रशेखर आज़ाद की विरोधी पार्टी है उसमें खलबली मची हुई है। इसको आप कैसे देखते हैं? क्या आपको लगता है चंद्रशेखर आज़ाद को इस भाईचारा यात्रा से कितना कुछ फायदा चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी आज़ाद समाज पार्टी को होने वाला है? कमेंट कर दीजिए। चंद्रशेखर आज़ाद की इस प्लान को आप कैसे देखते हैं, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। बाकी ये वीडियो Jantantra Khabar के यूट्यूब चैनल पर देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देखना है तो पेज को फॉलो कर लीजिए।